जैहिन दोस्तो आज बजाज सिलिंग फैन इसमें नया अश्टेटर लगाये जाएगा आप ध्यान पुरुवक देखें कि की तरह इसमें अश्टेटर लगाये जा रहा है साथ में केपिसेटर और बैरिंग का भी काम किया जाएगा तो सबसे पहले पंक्खे को बोडी को निकाल लीजिए और इस परकार आपको दिखाया गया है उस परकार रखिए और उसको उसके बैरिंग में अश्टेटर को लगा दीजिए जैसे आप इस वीडियो में आप देख रहे हैं यह आप लगा दी है यह भी आप नोट कीजिएगा कि जब उसमें रगा रहे हैं तो जो चारो तुरफ जो रिंग होता है उसमें उसको फ्री मूविंग होना चाहिए तो वो तो आपका आप देखें कितना फिरी घुम रहा था हम तो चलते हैं फिर इसका कनेक्शन किया जाए किस प्रकार कौन सा तार कौन सा वायर किस जगह पे रहेगा तो सबसे पहले इसके बोडी को आप तीन नट से इसको अच्छी तरह से इसको पेच को टाइट कर लिजिए उसके बाद आगे का प्रोसेस दिखाये जा रहा है आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं अब वोडी का नस अच्छी तरह से टाइट कर दिये ज़िए नहीं रहना चाहिए कारण यह होता है कि धिला हो जाने के बाद आवाज करने लगता है अब चारो तरह से देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से इसको टाइट कर दिया गया है और कितना फ्री अस्मूथ रनिंग कर रहा है तो आप आगे देखेंगे इसमें कंडेंसर कौन सा लागाए जाए देखिए सबसे अधिक पंखा जो जलता है या जो कंपनिया जो पंखिया अधिकतर देती है उसमें दो पॉइंट का या 2.5 का केपिसिटर रहता है कस्टमर क्या करता है कि पंखा को चाल बढ़ाने के लिए 3.15 यहां तक की 4 का भी केपिसिटर लगा देता है तो इससे पंखा जल जाता है यह चीज आप ध्यान दीजिएगा कि केपिसिटर पंखे में लगाना है तो आप अधिक से अधिक 2.5 का लगाईए उससे ज्यादा न लगाईए ज्यादा लगाने से पंखा आपका जल जाता है तो इसमें हमने 250 का करणेंसर लगाया हुआ है लगाने जा रहा है तो आप क्नेक्शन समझे लीजुए लाल वाला जो है आपका यह मेन प्वाइंट हो गया और उसकी अलावा जो ब्लेक और निला जो है यह मनस प्वाइंट इसमें आपका जो लाल और पीला वला जो है लाल और नीला वला है इसमें कंडिंसर रहेगा और लाल को में में कर दिया जाएगा तो आप देख सकते हैं कि केपिसिटर लगाने के बाद एक वायर नीला वाला में जोड़ा जाएगा और दूसरा वायर जो काला वाला है लाल को नहीं छूना है लाल आपका मेन हो गया एक काला वाला केपिसिटर में जो केपिसिटर का दो वायर होता है दोनों पंखे का वायर में लग चुका है अब उसके बाद टेस्ट हम लोग करेंगे लाल को मेंड पकड़ लीजिए और काला और नीला है इसको मानेस मर रखिए आप देख सकते हैं लाल रेट कलर का वायर है जो आपका वायर है जेब हम इसको काले वायर में लगा रहे हैं तो फॉंखा मतलब बाएं घुमता है यानि क्लोक वाइक यह जो आप देखें हैं यह आपका सही है यह एंटी क्लोक एंटी क्लोक जो उपर से आप देख सकते हैं लेकिन जब यह पंखा जब उपर लगेगा सिलिंग में तो एक क्लोक वाइक हो जाएगा तो बाएं और ध्याएं ध्यान देनी की बहुत ज़रूरत है इन्टो पंखा आपका कनेक्शन अगर करते हैं तो उल्टा और सिधा यही वायर आपका करता है तो जो काला वाला है यह आपका मानस पॉइंट हो गया और उसके बाद बचा एक नीला वाला तो इसको हम क्रेंट में नहीं देंगे यह आपका बीच वाला जो नट है उसमें इसमें कोई भी हम कनेक्शन नहीं देंगे आपका एक लाल और एक कला आपका पलस और मानस का वायर हो गया आपको इसी में इसी में पंखे चलाने के लिए तार को वायर पड़ेगा यह आपका जो निला वाला बचा इसको आप बीच में डालिएगा क्योंकि इसमें क्रेंट की कोई जरूत नहीं है यह कंडेंसर के माध्यम से इसमें पावर आता रहता है तो आपका में पॉइंट हो गया लाल और नीची वाला ध्यान से देखेंगे एक लाल हो गय और एक नील नीला हो गया काला को आप हटा दीजिए तो आप इसको चेक किया जाएगा किस परकार यह पंखा आपका चल रहा है कि वारिंग करते समय आपको नोट करना बहुत जुरूरी है किस परकार इसका वारिंग किया जाएगा तो दोस्तों आप टेकनिकल सोब चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब और लाइक करते रहें आपको अच्छे अच्छी वीडियो हम इस चैनल पर दिखाते रहेंगे तो दस्तों आज का वीडियो कैसे लागा कमेंट में जरूर अपना राय दे तो चलते हैं अगले वीडियो के लिए तब त लाइका वीडियो